My dear students, GS zone के इस चैनल पर आप सभी का पुनः स्वागत है। जैसा कि आप अवगत हैं, GS ZONE की ओर से आपकी आगामी परीक्षाओं को देखते हुए एक अति महत्वपूर्ण सीरीज की शुरुआत की गई है, जिसका नाम हमने एग्जाम अलर्ट सीरीज रखा है। इस सीरीज की अगली कड़ी 2021 के लिए घोषित नोबेल पुरस्कारों से संबंधित है, जिसका हमने विस्तृत विवरण इस एपिसोड में दिया है। निश्चित रूप से यह एपिसोड आपकी आगामी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण साबित होगा। तो आइए अब हम इस एपिसोड का अवलोकन करते हैं। जैसा कि आप जानते होंगे, नोबेल पुरस्कारों की शुरुआत 1901 ईस्वी में हुई थी और वर्तमान में यह छह क्षेत्रों अर्थात साहित्य, शांति, चिकित्सा, रसायन, भौतिकी और अर्थशास्त्र के क्षेत्र में प्रदान किए जाते हैं प्रत्येक वर्ष। तो आइए अब हम देखते हैं कि इस वर्ष विभिन्न क्षेत्रों में किन लोगों को नोबेल पुरस्कार प्रदान किए गए हैं। सबसे पहला नंबर है साहित्य। अब्दुल रज्जाक गुरनाह ने अपनी रचनाओं में उपनिवेशवाद एवं शरणार्थी जीवन की कठिनाइयों का मार्मिकता से चित्रण किया है। इनका जन्म 1948 में तंजानिया में हुआ था, परंतु ये विस्थापित होकर उन्नीस सौ अड़सठ में इंग्लैंड चले गए थे और वहाँ पर इन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ केंट में अंग्रेजी एवं उत्तर औपनिवेशिक साहित्य के लेक्चरर के रूप में काम करना शुरू किया और इसी दरमियान उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में इनकी पुस्तक पैराडाइज को बुकर पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। तो इनकी रचनाओं में जो उपनिवेशवाद एवं शरणार्थी जीवन की मार्मिकता को चित्रित किया गया है, इससे प्रभावित होकर नोबेल पुरस्कार के जो जूरी के सदस्य हैं उन्होंने इन्हें इस वर्ष 2000। आइए अब हम उस नोबेल पुरस्कार पर चर्चा करते हैं जिस पर दुनिया की निगाहें टिकी हुई थी, अर्थात शांति का नोबेल पुरस्कार। इस वर्ष शांति का नोबेल पुरस्कार मारिया रेसा, जो फिलीपींस की निवासी हैं, और दमित्री मुराटोव, जो रूस के निवासी हैं, इन दोनों को संयुक्त रूप से दिए गए हैं। ऐसा माना जाता है कि किसी भी देश की सरकार की सफलता के लिए अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का होना काफ़ी महत्वपूर्ण है और इन दोनों को इसी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा के लिए किए गए इनके प्रयासों के लिए इस वर्ष शांति का नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा की गई है। आपको बता दें कि फिलीपींस की एक खोजी पत्रकार मारिया रेसा, जो एक digital site digital media site Rappler की सह संस्थापक हैं, इन्होंने फिलीपींस में तानाशाही, हिंसा एवं सत्ता के दुरुपयोग को उजागर करने हेतु अभिव्यक्ति की आज़ादी जैसे हथियार का सही इस्तेमाल किया। और इसी प्रकार दमित्री मुराटोव, जो रूस में नोवाया गजेटा नाम के एक समाचार पत्र के सह संस्थापक हैं, इन्होंने भी रूस में वर्षों से अभिव्यक्ति की आज़ादी के लिए निर्भीक होकर काम किया है। अपने छह करीबी पत्रकारों की हत्या के बावजूद भी इन्होंने अपने सिद्धांतों से कोई समझौता नहीं किया है और निर्भीक होकर अपनी पत्रकारिता को अंजाम दे रहे हैं। तो इन्हीं कारणों से इन दोनों पत्रकारों को वर्ष 2021 का शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। तो यह आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि शांति का नोबेल पुरस्कार सभी पुरस्कारों में एक विशेष स्थान रखता है और कॉम्पिटिटिव Exams में शांति का नोबेल पुरस्कार अक्सर पूछे जाते हैं। तो आपके लिए ये दोनों नाम काफ़ी महत्वपूर्ण है, मारिया रेसा और दमित्री मुराटोव, जिन्होंने शांति का नोबेल पुरस्कार इस वर्ष प्राप्त किया है। आइए अब हम देखते हैं कि इस वर्ष 2021 में चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार किन वैज्ञानिकों को मिला है। तो ये वैज्ञानिक हैं डेविड जूलियस और अर्देम पटापोशियम। ये दोनों अमेरिका के रहने वाले हैं और इन्होंने तापमान अर्थात सर्दी या गर्मी एवं स्पर्श के एहसासों के लिए जिम्मेदार रिसेप्टर्स की खोज की। ये ये रिसेप्टर्स जो होते हैं वो तंत्रिका तंत्र में स्थित न्यूरॉन को इन एहसासों की अर्थात जो सर्दी गर्मी या स्पर्श के एहसास होते हैं इसकी सूचना देते हैं और तब हम इन स्पर्श या सर्दी गर्मी को महसूस करते हैं। तो इसी कारण से इसकी खोज के लिए इन्हें इस वर्ष का चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया है। डेविड जूलियस ने अपनी खोज में मिर्च में पाई जाने वाली कैप्सेसिन का प्रयोग कर यह बतलाने की कोशिश की कि त्वचा की कोशिकाएं तापमान पर किस प्रकार रिएक्ट करती हैं या प्रतिक्रिया करती हैं, जबकि पटापोशियम ने त्वचा पर दाब का अनुभव कराने वाले रिसेप्टर्स की पहचान कर त्वचा में एक ऐसे जीन का पता लगाया जो शरीर पर पड़ने वाली किसी दबाव का सिग्नल तंत्रिका तंत्र के न्यूरॉन को देता है, जिससे हम इस दबाव को महसूस करते हैं। तो आपकी परीक्षा में ये कारण भी पूछे जा सकते हैं, किस कारण से इन्हें चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार दिया गया, तो आपको ये कारण भी जानने पड़ेंगे। हालांकि ज़्यादातर मामलों में सिर्फ नाम ही पूछे जाते हैं, परंतु कभी-कभी किसी ऊंचे दर्जे के Exams में उसका कारण भी पूछ लिया जाता है। तो आपको ये दोनों बातें याद रखनी है कि चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार किन्हें दिया गया और वो किस देश के निवासी हैं, और साथ ही किन कारणों से यह पुरस्कार उन्हें दिया गया। आइए अब हम देखते हैं कि इस वर्ष रसायन के क्षेत्र में किन वैज्ञानिकों को नोबेल पुरस्कार दिया गया है। तो इस वर्ष बेंजामिन लिस्ट और डेविड मैकमिलन, जो क्रमशः जर्मनी और स्कॉटलैंड के रहने वाले हैं, इन दोनों वैज्ञानिकों को रसायन का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। इन दोनों वैज्ञानिकों ने एसीमेट्रिक ऑर्गेनोकैटालिसिस के विकास के लिए एक बहुत बड़ा काम किया है। पहले से जो ऐसा माना जा रहा था कि सिर्फ दो प्रकार के कैटालिसिस अर्थात उत्प्रेरक होते हैं जो किसी भी अभिक्रिया की गति को तेज कर देते हैं, और ये दो प्रकार के जो कैटालिसिस माने जाते थे धातु एवं एंजाइम, परंतु इन दोनों वैज्ञानिकों ने यह साबित कर दिया कि इन दोनों प्रकार के कैटालिसिस के अतिरिक्त एक तीसरे प्रकार का भी कैटालिसिस होता है जिसका नाम एसीमेट्रिक ऑर्गेनोकैटालिसिस होता है। और ऐसा माना जा रहा है कि इस कैटालिसिस की खोज से दवा निर्माण के क्षेत्र में एक क्रांति आ सकती है।
आइए अब हम देखते हैं कि इस वर्ष भौतिकी का नोबेल पुरस्कार किन वैज्ञानिकों को मिला। तो इस वर्ष भौतिकी के क्षेत्र में तीन वैज्ञानिकों को संयुक्त रूप से नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा की गई है। इन तीनों वैज्ञानिकों के नाम हैं क्लाउस हैसलमैन, जो जर्मनी के रहने वाले हैं, दूसरे हैं स्यूकुरो मानावे, जो अमेरिका के रहने वाले हैं, और तीसरे वैज्ञानिक हैं जॉर्गियो पारिसी, जो इटली के रहने वाले हैं। यहाँ आपको बता दें कि क्लाउस हैसलमैन और शिवकुरो मानावे को पूरी पुरस्कार राशि की आधी राशि देने की घोषणा की गई है, जबकि जॉर्गियो पारिसी को शेष राशि, जो आधी राशि है, वह देने की घोषणा की गई है। और तो क्लाउस हैसलमैन और शिवकुरो मानावे ने पृथ्वी की जलवायु का एक भौतिक मॉडल, फिजिकल मॉडल तैयार किया था, जिससे इसमें होने वाली अर्थात पृथ्वी में होने वाली परिवर्तनशीलता की मात्रा का निर्धारण किया जा सके और ग्लोबल वार्मिंग की विश्वसनीय भविष्यवाणी की जा सके। इस मॉडल के द्वारा यह बेहतर तरीके से बताया जा सकता है कि वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ने पर पृथ्वी की सतह का तापमान कैसे और कितना बढ़ सकता है। तो इस खोज के लिए इन दोनों को भौतिकी के नोबेल पुरस्कार की आधी राशि देने की घोषणा की, जबकि जियार्गियो पारिसी ने परमाणु से लेकर ग्रहों के मानदंडों तक भौतिक प्रणालियों में होने वाले विकार एवं उतार चढ़ाव की परस्पर क्रिया की खोज की है, जिसके लिए उन्हें इस वर्ष का भौतिकी का नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा की गई है। जहां तक अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कारों की बात है तो इस वर्ष अब तक इन पुरस्कारों की घोषणा नहीं की गई है अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। जैसे ही अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार घोषित किए जाएंगे, मैं निश्चित रूप से उसे आपके समक्ष पहुंचाने का प्रयास करूंगा। तो नोबेल पुरस्कारों से संबंधित यह एपिसोड आज का समाप्त हुआ। आप निश्चित रूप से कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया देना चाहेंगे। धन्यवाद।